हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो आज हम बात करेंगे Indus tower का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीजन है कि आज के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे 8% का एक बेहतरीन जंप देखने को मिला। अब मेरे पास कुछ क्वेरी थी। पहला, जिन लोगों ने इसे निचले लेवल पर बाई करके रखा है, क्या उन्हें अब प्रॉफिट बुक करना चाहिए? जिन लोगों ने अभी तक बाई नहीं किया है, क्या एक अपॉर्चुनिटी है? इस स्टॉक में मेरी भी पोजीशन है, यहाँ पे मैंने रिसेंट बाई किया है। हालांकि, अ, जो, अ, मेरी प्रीवियस बाइंग है किसी और पोर्टफोलियो में है, उसको शो नहीं कर रहा हूँ, ये रिसेंट बाइंग है। तो अब मेरी, अ, यहाँ पे स्ट्रेटजी क्या है, इन सारी चीज़ों को आज के वीडियो में समझेंगे। लेकिन मेरा यहाँ पे कहीं से भी बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। मेरा पर्पस आपको सिर्फ ये सिखाना है कि हमें किस तरीके से टेक्निकल का यूज करके सही जगह पर किसी भी स्टॉक को एग्जिट करना चाहिए। अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो, अ, Indus tower को, अ, मैंने काफ़ी बार कवर किया है। इस स्टॉक को, अ, मैंने, अ, वन थर्टी फाइव रुपीज़ से भी कवर किया था और बताया था कि ये स्टॉक नीचे है लेकिन नीचे नहीं रहेगा। काफ़ी वीडियोज़ मैंने अपलोड किए हैं, आप मेरे चैनल पर जाकर Indus tower के इन सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। अब सवाल आता है कि, अ, मनीष भाई, अ, Indus tower में अभी हमारी पोजीशन क्या होनी चाहिए, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? ये जो मेरी पोजीशन आप देख रहे हो, मैं अभी क्या एग्जिट करूँगा? तो हमें, अ, एग्जिट करना है, कहाँ पे करना है कौन बताएगा? टेक्निकल चार्ट पैटर्न, ये बिल्कुल सिंपल सा है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है Indus tower का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये जो लेवल है, अ, मैंने जो मार्क करके रखा है, ये एक रेसिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। यहाँ पे स्टॉक प्राइस ने कितनी बार रेसिस्टेंस लिया है, 1, 2, 3, और यहाँ पे ये चौथी बार रेसिस्टेंस लेने के लिए आ रहा है। तो जो इमीडिएट टारगेट है, अ, Indus tower का कितना है, ये है 300 का। 300 मेरा फर्स्ट टारगेट है Indus tower का। तो जब तक 300 नहीं आता है मैं अभी कुछ भी करने वाला नहीं हूँ, लेकिन ये सिर्फ शॉर्ट टर्म का टारगेट है। अगर हम इस पूरे टारगेट की बात करें ना, जो चार्ट पैटर्न बन रहा है, मल्टीपल टाइम जो यहाँ पे रेसिस्टेंस इस स्टॉक ने लेने की कोशिश की है, तो आगे चलकर ये रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस नहीं रह जाएगा, क्योंकि बार-बार जब रेसिस्टेंस हिट होता है तो कमज़ोर हो जाता है। और यहाँ पे जो इसका टारगेट है कितना है, तो अगर हम बात करें इस पूरे राउंडिंग बॉटम की, तो इसका जो टारगेट निकल के आ रहा है ना, ये पूरा डेप्थ लेना है और इसको रखना है यहाँ पे। ये कितना टारगेट निकल के आ रहा है, ये आ रहा है 480 का। तो यहाँ से अभी भी Indus tower में एक बहुत बड़ी तेजी आनी बाकी है। अब सवाल आएगा कि मनीष भाई कितना समय लगेगा, तो जो बड़े टारगेट होते हैं ना, उनको बड़ा समय देना पड़ता है। तो ये जो 76% का टारगेट है, मुझे नहीं लगता कि वन एंड हाफ ईयर लगेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बिजनेस काफ़ी बेहतरीन है, उसके अलावा यहाँ पे फंडामेंटल इनका काफ़ी सॉलिड है, नेट प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है और उसके अलावा स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट के साथ साथ शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे ज़बरदस्त है। सिर्फ 3% है पब्लिक के पास, 97% कौन लेके बैठे हैं? स्ट्रॉन्ग हैंड्स। क्यों? क्योंकि उनको पूरा भरोसा है। और अगर आप Indus tower को लेकर सर्च करोगे ना, तो अभी यहाँ पे म्यूचुअल फंड ने जनवरी और फरवरी में काफ़ी माल यहाँ पे उठाया है। और ये आप यहाँ पे देखोगे Volume shocker mutual fund lap up over one crore share of five stock in Feb. तो इसमें से एक म्यूचुअल फंड का भी है। उसके अलावा अगर आप Indus tower को लेकर और सर्च करोगे तो यहाँ पे जितने भी ब्रोकरेज फर्म है ना, वो सारे के सारे वो सारे के सारे Indus tower को लेकर बुलिश है। Indus Tower and Coal India, here is what Akshay Bhagwat of JM Financial says on this two stock. तो हर कोई यहाँ पे इस स्टॉक के खरीदने की बात कर रहा है, लेकिन हमें हर किसी की सुनकर नहीं खरीदना है, हमें चार्ट पैटर्न देखकर खरीदना है, हमें फंडामेंटल और बिजनेस को देखकर खरीदना है। यही कारण था कि जब इस स्टॉक में एक साल पहले बहुत बड़ी गिरावट थी, 135 के ऊपर लोअर सर्किट लग रहा था, मैं वहाँ पे इस स्टॉक को बाई कर रहा था और मैंने बोला था कि ये स्टॉक नीचे नहीं रहेगा। <laughs> और होता ही है, वैल्यूएशन नीचे तो आती है लेकिन रहती नहीं है। लेकिन हमें एक चीज़ और सीखना है कि जो हमारी एग्जिट होनी चाहिए ना, वो जल्दी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि प्रॉफिट अगर आता है ना तो थोड़ा सा प्रॉफिट जाएगा भी। स्टॉक प्राइस ऐसा नहीं है कि एक डायरेक्शन में चलेगा, यहाँ पे स्टॉक प्राइस चलेगा, थोड़ा ऊपर जाएगा, थोड़ा नीचे आएगा, लेकिन अल्टीमेटली अपने टारगेट को जरूर हिट करेगा। तो मैं फिलहाल इस स्टॉक को यहाँ के लिए वेट कर रहा हूँ। पहला टारगेट, दूसरा टारगेट ये है। तो यहाँ पे ये है मेरी स्ट्रेटजी, लेकिन अगेन आप अपने हिसाब से कोई भी डिसीजन लेंगे, मेरी, मेरे ट्रेड को कॉपी नहीं करेंगे। Thank you so much, bye.